हेलो एवरीवन, मैं आकांक्षा। आज हम इस वीडियो में जानेंगे ज़िंदगी में एक छोटी सी शुरुआत। एक बच्ची तट पर बैठी थी। एक ऊँची लहर आई और ढेरों मछलियों को उसने तट पर ला पटका। मछलियों को तड़पता देख बच्ची से रहा नहीं गया। वह एक एक मछली को उठाकर फिर से समुद्र में फेंकने लगती है। तभी वहाँ से एक राहगीर गुजरा। बच्ची के प्रयासों को देखकर वह उसके करीब गया और बोला, बेटी, ऐसा करने से भला क्या फ़र्क पड़ेगा? पूरे तट पर हज़ारों मछलियाँ तड़प रही है। एक और मछली समुद्र में फेंकती हुई बच्ची बोली, अंकल, इस एक को तो बड़ा फ़र्क पड़ेगा। इतनी छोटी शुरुआत करने से भला क्या होगा? शुरुआत न करने की बहानेबाजी मन में लाना व्यर्थ है। बड़ी शुरुआत की प्रतीक्षा के बजाय छोटी शुरुआत करें ताकि बड़ा हासिल किया जा सके। इसलिए कहते हैं, बेशक छोटी शुरुआत करें, पर करे ज़रूर। जब हम छोटे छोटे कामों की कड़ियों को सिलसिलेवार पिरोकर देखते हैं तो जान पाते हैं कि मामूली और छोटे कदम ही बड़ी सफलता की राह खोलते हैं। अर्जेंटीना के विख्यात फुटबॉल खिलाड़ी लियोनेल मेसी अक्सर कहते हैं, मुझे रातों रात सफलता हासिल करने में सत्रह साल और 114 दिन का समय लगा। तय है, एक ही झटके में बुलंदी हरगिज हासिल नहीं होती। छोटे छोटे कदम उठाते बढ़ाते ही हम मंजिल तक पहुँचते हैं। कोई आपसे परफेक्ट होने की उम्मीद नहीं कर रहा, बस यही मायने रखता है। यही सच्चे कर्मयोगी की पहचान है। ज़ाहिर है, एक नन्हे बीज में सुंदर बगीचा बनाने का दमखल होता है, तो उठे और छोटे छोटे प्रयासों से जीवन संवारने में जुट जाएँ।